Hello everyone, Shivshakti channel में आप सबका स्वागत है। ये वीडियो Divine Masculine की करंट एनर्जी के ऊपर रहेगी और जैसा कि आप सब जानते हैं, न्यू मून और Solar Eclipse, मतलब दो दो न्यू मून का भी और Solar Eclipse का भी इफ़ेक्ट जो है बहुत ही एक पावरफुल चेंज लेकर आ रहा है Divine Masculine की लाइफ में। जो Divine Masculine अभी रन करके गए हैं या जिन्होंने भी अपनी डीएफ को रिजेक्ट किया है या आपका कम्युनिकेशन अभी बिल्कुल ब्लॉक है, किसी तरीके से कोई बात नहीं चल रही है, या जो डीएम ये सोच कर गए थे कि मेरी लाइफ में तो बहुत सारी गर्लफ्रेंड है, मैं जिस पर हाथ रखूं वो लड़की मेरी हो जाएगी या हो जाती है, या उनकी वाइफ हैं या कोई कोई भी हो, दोनों में से गर्लफ्रेंड या वाइफ, ठीक है, तो जिसकी वजह से वो आपको छोड़ कर गए या रन किया आपसे, तो उसके बाद जो उनकी लाइफ में चेंज आया है वो कहीं ना कहीं उनको हिला देने वाला आया है। बिल्कुल ईगो में छोड़ कर गए थे कि यार ऐसा तो होता रहता है, अभी मेरा रिलेशनशिप ख़राब चल रहा है, आगे जाकर ठीक हो जाएगा, या किसी भी तरीके से दूसरों को कहीं ना कहीं कंपेयर करके कि लोगों की लाइफ में ऐसा होता है और मेरी लाइफ में अगर कुछ गलत हो रहा है तो ऐसा कब तक चलेगा, कभी ना कभी तो ठीक हो जाएगा, ठीक है। कार्मिक पार्टनर को लेकर ऐसा सोच रहे हैं या सोचते हैं, तो वहाँ पर जो डिवाइन ने उनको एक सोल शॉक दिया है। क्यों किया ऐसा? क्योंकि वो कहीं ना कहीं अपनी रियल सोल, जो उनकी ही सोल का पार्ट है, उसको रन करके गए हैं, उसको ही छोड़ के खुद से भाग रहे हैं। मतलब अपनी डीएफ को छोड़कर कार्मिक के पास जा रहे हैं या कार्मिक नहीं है तब भी वो रन कर रहे हैं, उनके फियर सरफेस हो रहे हैं, ठीक है, रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहे हैं खुद की, क्योंकि जितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी Divine Feminine की होती है अर्थ की वाइब्रेशन बढ़ाने में, उतनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी डीएम की भी होती है अर्थ की वाइब्रेशन बढ़ाने में, ठीक है। जब तक दोनों कंप्लीट हील नहीं हो जाते हैं तब तक आप लोग एक दूसरे से रन करते रहते हैं। और यहाँ Divine Masculine जो डिसॉर्टेड Divine Masculine है, अनअवेकन्ड है या फिफ्टी परसेंट अवेकन्ड है, पूरी तरीके से अवेकन्ड नहीं है, और जिन्होंने बहुत डीएफ को ईगो दिखाया, ठीक है, ईगो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा आ रहा है, फियर कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा सरफेस हो रहे हैं और इस ईगो की वजह से आपसे दूर गए हैं और उसके बाद कहीं ना कहीं वो अब बहुत ही ज़्यादा रिग्रेट कर रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं, बहुत ही ज़्यादा टूटे हुए हैं अंदर से, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा खालीपन फील कर रहे हैं अपनी लाइफ में, ठीक है। आ, मतलब होता है सब कुछ है बट कहीं ना कहीं एक खालीपन है उनके अंदर और वो खालीपन उनका कोई भी कंप्लीट नहीं कर सकता, उस खालीपन को कोई दूर नहीं कर सकता डिवाइन फेमिनाइन के अलावा, ठीक है। ये बात वो उनको नहीं पता है या नहीं पता थी, बट अब वो रियलाइज़ करेंगे क्योंकि डिवाइन मैस्कुलाइन अनअवेकन होते हैं, वो इस जर्नी के बारे में नहीं जानते और बता भी देते हैं पर उनको एक्सपीरियंस नहीं होता है इस जर्नी के बारे में जितना डिवाइन फेमिनाइन को होता है, ठीक है। बट वो जैसे जैसे जर्नी में आगे बढ़ते जाते हैं उनको भी रियलाइज़ होने लगता है, ठीक है। तो जिस तरीके से वो बहुत तेज़ी से भागे थे ना, अब वहीं पर एकदम से स्टक हो गए हैं, स्टॉप हो गए हैं। जैसे होता है ना कोई बच्चा बहुत तेज़ी से भागता है, आगे कुछ भी देख के एकदम से डर जाता है या रुक जाता है या वापस आता है, ठीक है। उसी तरीके से भाग तो बहुत तेज़ी से रहे थे बट कुछ ना कुछ उनकी लाइफ में फिर से उथल पुथल हुई है, फिर से कहीं ना कहीं एकदम से थम गए हैं डिवाइन मैस्कुलाइन, ठीक है। सोचने पे मजबूर हो गए हैं इस रिलेशनशिप के बारे में, डीएफ के बारे में। डीएफ क्योंकि पूरी तरीके से नो कांटेक्ट जोन में है, कहीं से कोई एनर्जी नहीं दे रही है, कहीं से कोई कांटेक्ट नहीं कर रही। इवन बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन नहीं है, फेस्टिवल पे भी विश नहीं किया होगा, ठीक है। और उधर से आया भी होगा तो डिवाइन फेमिनाइन बिल्कुल न्यूट्रल है और नहीं भी आया है उनका मैसेज तो इट्स ओके, आपको इम्बैलेंस नहीं होना है और आपने कोई मैसेज या कुछ नहीं किया है तब भी आपको इम्बैलेंस नहीं होना है, ठीक है। क्योंकि यहाँ उनकी ईगो डेथ हो रही है और ईगो डेथ आप ही कर सकती हैं। आप उन्हें कॉल मैसेज ना करके ये आपका ईगो नहीं आ रहा है, यहाँ पर आपको स्पेस देना ही देना है अपने डीएम को और टाइम देना ही देना है ताकि वो समझ पाए इस रिलेशनशिप के बारे में, ठीक है। तो जो डिवाइन फेमिनाइन ऐसा कर रही हैं वो बिल्कुल ठीक जा रही हैं, बिल्कुल सही वर्क कर रही हैं, ठीक है। और जो सॉन्ग मुझे चैनल हुआ है वो भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। मतलब उनके आसपास बहुत सारी रौनक है, बहुत ज़्यादा खुशी है, बट वो कहीं ना कहीं अधूरे हैं, वो अंदर से टूटे हुए हैं, वो बहुत ही ज़्यादा रिग्रेट वाली एनर्जी में है कि उन्होंने कुछ गलत किया है, कुछ नहीं बहुत कुछ गलत कर दिया है अपनी लाइफ में, ठीक है। डीएफ को ठुकरा कर, डीएफ को रिजेक्ट करके कार्मिक पार्टनर के पास भागे हैं और उसी कार्मिक ने फिर से उनको एक सोल शॉक दिया है, फिर से वही लड़ाई झगड़े, वही फैमिली ड्रामा, वही सब कुछ स्टार्ट हो गया। क्योंकि ये Solar Eclipse सूर्य ग्रहण डिवाइन मैस्कुलाइन पे इसका बहुत बड़ा असर पड़ने वाला है, प्लस न्यू मून, ठीक है। ट्विन फ्लेम जर्नी पर इसका इफेक्ट दोनों तरफ पड़ेगा, चाहे वो डीएफ हो चाहे डीएम हो। बट डीएम की इधर से एनर्जी बहुत ही ज़्यादा सैड एनर्जी आ रही है, बहुत ही ज़्यादा लो एनर्जी आ रही है, बहुत ज़्यादा रिग्रेट वाली एनर्जी आ रही है। और ये सॉन्ग आप सुनेंगी आपको पूरी एनर्जी पता चल जाएगी आपकी डिवाइन मैस्कुलाइन की क्या एनर्जी है, ठीक है। और खालीपन तो फील कर रही, कर ही रहे हैं, साथ ही साथ आपको ढूंढ रहे हैं, मतलब उनकी निगाहें आपको ढूंढ रही हैं, आपको सर्च कर रही हैं और बहुत ही ज़्यादा मिसिंग एनर्जी है और आवाज़ सुनना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, पर अब हिम्मत नहीं हो रही है किसी भी तरीके से। ईगो आ रहा है बहुत और यहाँ पर उनका ईगो यहाँ पर रिलीज़ हो रहा है बहुत बुरी तरीके से। प्लस हार्ट चक्रा की एक्टिवेशन चल रहा है। हार्ट चक्रा अगर आपका बहुत ज़्यादा स्पिन कर रहा है, बहुत ही ज़्यादा पेन हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा हैवीनेस फील हो रही है, तो ये आपके डिवाइन मैस्कुलाइन की हार्ट चक्रा एक्टिवेट एक्टिवेट का साइन है, ठीक है। अगर आपको ऐसा फील हो रहा है तो आप प्लीज़ अपना हार्ट चक्रा बैलेंस करें और नो कांटेक्ट जोन में अभी आप रहें बिल्कुल, क्योंकि उनको अभी किसी भी तरीके की कोई एक्टिविटी नहीं देनी है, ना ही व्हाट्सएप पर, ना ही फेसबुक पर, ना ही किसी इंस्टाग्राम पर, किसी भी सोशल मीडिया पे आपको उनको किसी भी तरीके की कोई भी एक्टिविटी नहीं देनी है। यहाँ पर अभी सिर्फ आपको बैलेंस रहना है, न्यूट्रल रहना है, ठीक है। और जो डिवाइन फेमिनाइन इस एनर्जी में है वो बिल्कुल सही जा रही है, और जिस डिवाइन फेमिनाइन के साथ बहुत उथल पुथल चल रही है या लड़ाई, वो अपने आप को डिस्कनेक्ट करें अभी डीएम से, ठीक है। तो ये आज की एनर्जी थी आपके काउंटर पार्ट की। नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर मिलूंगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।